अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Learning Arc. PSY514 Consumer Psychology का लेसन नंबर वन पढ़ने जा रहे हैं हम आज। सबसे पहला लेसन है Consumer Psychology का। इसमें हम इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं इसका, इसका स्कोप क्या है, Consumer Behavior किस किस्म का होता है, production concept, product concept, selling concept, marketing concept, ये सारे हम इसमें रीड करेंगे। और कौन तीन मेन बिजनेस लीडर्स थे marketing कंसेप्ट में, उनको पढ़ेंगे। सबसे पहले है कि Consumer Psychology का स्कोप, इसमें फील्ड में देखा जाता है कि किस तरह एक इंसान डिसीजंस लेता है कि उसने अपनी अपना टाइम, अपना एफर्ट, अपनी मनी कहाँ पे लगानी है, क्या चीज़ ख़रीदनी है, क्या कंज्यूमर्स बाय करते हैं, क्यों बाय करते हैं, कब बाय करते हैं, कहाँ बाय करते हैं, कौन सी चीज़ वो ज़्यादातर ख़रीद रहे हैं, उस चीज़ को ख़रीदने के बाद उसे वो वैल्यूएट कैसे करते हैं और उस वैल्यूएशन का क्या इम्पैक्ट होता है उसकी फ़र्दर ख़रीदारी के ऊपर, यानी क्या वो उन चीज़ों को आगे फिर लेता है या फिर वो उन चीज़ों को ख़रीदना छोड़ देता है। psychology हमें पता है कि स्टडी ऑफ Behavior का नाम है और Consumer वो होते हैं जो कंज्यूम करते हैं, कोई भी चीज़ ख़रीद रहे होते हैं, या वो सर्विसेज हैं या वो गुड्स हैं, कुछ भी परचेज़ कर रहे हैं। Consumer Psychology is a study of how people relate to the products and services that they purchase or use. Consumer Psychology में हम देखते हैं कि किस तरह एक इंसान अपने आप को किसी प्रोडक्ट के साथ रिलेट करता है, किस तरह वो उस चीज़ को ख़रीदता है और क्यों ख़रीदता है, या सर्विसेज लेता है तो वो क्यों ले रहा होता है। इसके पीछे सारा हम जो स्टडी है उसको देखते हैं। Research in Consumer Psychology may be used to, Consumer Psychology में जो रिसर्च की गई वो हेल्पफुल होती है ये इन्फॉर्मेशन देने के लिए कि Consumer की क्या नीड है, कंपनीज़ को इन्फॉर्मेशन मिलती है कि Consumer क्या लेना चाह रहा है, पब्लिक क्या डिमांड कर रही है। इसी तरह ये मदद करती है ऑर्गेनाइजेशंस को कि वो अपनी जो प्रोडक्ट्स हैं वो इफ़ेक्टिवली डेवलप करें और उन्हें बताती है कि क्या सर्विसेज उन्हें देनी चाहिए, क्या आइडियाज़ उनको यूज़ करने चाहिए। इसी तरह ये गवर्नमेंट एजेंसीज़ को भी गाइड करती है किस तरह उन्होंने ideas, identity of brand names को सेव करना है, क्या क्या तरीक़ाकार है advertising क्लेम्स को एवेल्यूएट करने का और क्लिनिकल marketing प्रैक्टिसेस की किस तरह असेसमेंट की जाती है, ये सब इस रिसर्च वर्क के थ्रू उनको मदद मिलती है। Then representation in Consumer Psychology. Consumer Psychology को ब्रॉड रेंज में देखा गया, इसमें थ्योरेटिकल, कंसेप्चुअल और मेथड मेथडोलॉजिकल पर्सपेक्टिव आ जाते हैं। इसमें हम जो तीन एरियाज़ देखने जा रहे हैं that is social psychology, cognitive psychology and marketing advertising. Social psychology में आ जाता है कि एक सोशल इन्फ्लुएंस का एक इंसानी दिमाग पे क्या असर होता है, किस तरह वो सोचता है। और Cognitive psychology में आ जाता है कि एक इंसान की मेंटल रिप्रेजेंटेशंस, उसकी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग का तरीक़ाकार, उस सारे चीज़ों की स्टडी। advertising आ जाता है कि अपनी सर्विसेज या अपनी गुड्स को सेल करने के लिए और पब्लिक की का ध्यान उस तरफ दिलाने के लिए हम क्या तरीक़ाकार इस्तेमाल करते हैं उसको लोगों तक पहुंचाने के लिए।
Then is consumer behaviour. Consumer behaviour में स्टडी किया जाता है कि जो Consumer है वो किस किस्म की चीज़ों के सर्च में है, क्या वो परचेज़ करता है, उसे किस तरह यूज़ कर रहा है, फिर उसको वैल्यूएट कैसे कर रहा है, और फर्दर अगर उसकी सेटिस्फाई नीड हो रही है तो उस प्रोडक्ट को दोबारा ले रहा है, और अगर नहीं हो रही तो वो किस प्रोडक्ट को चूज़ कर रहा है, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। दो तरह के कंज्यूमर्स होते हैं, the personal consumers and organisational consumers. Personal consumers वो कंज्यूमर्स होते हैं जो कि अपने इस्तेमाल के लिए चीज़ें लेते हैं या अपने फ्रेंड्स को गिफ्ट्स वगैरह करने के लिए, फैमिली को देने के लिए। और ऑर्गेनाइजेशनल कंज्यूमर्स में हमारी गवर्नमेंट एजेंसीज, हमारे इंस्टीट्यूशंस, हमारे प्रॉफिट और नॉन प्रॉफिट बिजनेस आ जाते हैं सारे। Development of marketing concept and the discipline of consumer psychology and the consumer behaviour. Marketing concept से हमारी Consumer Psychology और Consumer Behavior की फील्ड्स निकली हैं। इसमें हम देखेंगे production production concept, product concept and selling concept. Production concept में आ जाता है कि एक प्रोडक्ट को बनाते हुए क्या कॉन्सेप्ट होता है या प्रोडक्शन करने वालों का क्या कॉन्सेप्ट होता है। उनका फोकस होता है कि वो सस्ती से सस्ती चीज़ बनाएं, एफिशिएंट प्रोडक्शन हो और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। और अज्यूम ये किया जाता है कि Consumer उनकी प्रोडक्ट में ज़्यादा इंटरेस्ट होंगे रेदर देन कि उस प्रोडक्ट में क्या फ़ीचर्स हैं। और प्रॉब्लम ये आती है कि वो इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं कि कस्टमर उस प्रोडक्ट में किस किस्म के फ़ीचर्स चाह रहा था। Product concept में आ जाता है कि एक प्रोडक्ट में उसकी क्वालिटी इंप्रूव की जाती है, उसमें नए कुछ फ़ीचर्स ऐड किए जाते हैं और ये अज्यूम किया जाता है कि कस्टमर जो उसमें फ़ीचर्स नए ऐड किए गए हैं उसे पसंद करेगा और उन्हें ये कह के ऑफ़र किया जाएगा कि हाई क्वालिटी है तो वो उसको ख़रीदेंगे। प्रॉब्लम ये आती है कि उस टाइम पे जो है प्रोडक्ट ओरिएंटेशन में इग्नोर कर दिया जाता है कि आया वो जो Consumer है वो न्यू फीचर्स वैसे चाह भी रहा था या नहीं। सेलिंग कॉन्सेप्ट में आ जाता है कि फोकस इस चीज़ पे होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स हों, उसके बाद प्रॉफिट आए, profit volume increase, sales volume increase हो। और अज्यूम ये किया जाता है कि Consumer ज़्यादातर चीज़ ख़रीदना नहीं चाह रहे होते मगर उन्हें धक्के से दिलवाई जाती है या उनको इस चीज़ पे लाया जाता है कि वो ये चीज़ ख़रीदें। प्रॉब्लम ये आती है कि इस चीज़ को कंसीडर नहीं किया जाता कि कस्टमर्स की सेटिस्फेक्शन किस चीज़ पे है, बल्कि उसे इंड्यूस किया जाता है कि वो प्रोडक्ट ख़रीदे, चाहे वो चाह रहा है लेना या नहीं चाह रहा। इस चीज़ पे ये प्रॉब्लम आ जाती है। Then it marketing concept focus होता है needs and want of customers और इस चीज़ पे कि प्रॉफिट बनाया जाए through customer satisfaction. Then basic assumption में आ जाता है कि determine needs and wants of specific target markets and deliver the desired satisfaction. Basic assumption यही होती है कि आप uh, अपने स्पेसिफिक मार्केट के लिए वैसी चीज़ें बना रहे होते हो और उनकी नीड के अकॉर्डिंग कर रहे होते हो uh, एक कंपटीशन में आने के बजाय।
Then development of marketing concept में तीन बड़े नाम्स हैं, इनको डिटेल में जिनको लिखा हुआ है कि उनकी क्या इनोवेशंस थी, इसे आप खुद एक दफ़ा रीड कर लीजिएगा। सबसे पहले हैं अल्फ्रेड पी सलोन। इन्होंने, इनका कहना ये था कि a car for every purse and purpose, यानी हर गरीब और अमीर के लिए एक चीज़ जो मुहैया हो, यानी ऐसी कार जो हर चीज़ के लिए इस्तेमाल हो, हर पर्पज़ में यूज़ हो रही हो, और एवरी पर्स यानी हर तरह की जेब रखने वाले के लिए हो, चाहे चाहे वो गरीब हो या चाहे वो अमीर हो। इसी तरह प्रोडक्शन प्रोडक्ट इनोवेशन भी उनकी यही थी, car for rich people, car for poor people. Then हमारे पास सेकंड थे कॉलोनियल पी सेंडर्स और थर्ड हमारे पास थे रो रे कोर। तो ये इनकी दी हुई हैं कंपनी स्ट्रेटजी और इनोवेटिव marketing कॉन्सेप्ट, इन्हें एक दफ़ा रीड कर लें। ये था हमारा लेसन नंबर वन। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।